हेल्थ केर टिप्स इन हिंदी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं और पाएं हेल्थ एंड ब्यूटी से रिलेटेड यूसफुल वीडियोज नमस्कार दोस्तों मैं प्रभीट चवबे आप सभी का चीर पर्चे दोस्तु पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महत्पूर जनकारी गोले करके हमारे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम हेल्थ केर टिप्स इन हिंदी है आईए आज हम सभी जानते हैं निमोन क्या है निमोनिया किसे कहते हैं निमोनिया होने के क्या कारण है और निमोनिया होने के लच्षण और इसके साथ पेटेंट कारगर घरेलू अर्वेदी कुपचार निमोनिया फेपड़े में प्रदा हो जाने को निमोनिया कहते हैं सुरू में ठंड लग जाने से फेपड़े हाथ पर ठंडे हो जाते हैं और रोगी की मुत्ति हो जाती है आईए अब जानते हैं इसके रच्छड इसे हो जाने पर तेज जोर बढ़ता है पसलियों में पीडा होती है सीड़ दर्द पैरों में दर्द छाती में हलका सा दर्द बेचायनी प्यास अधिक लगना जीव सूख और काली सी हो जाती है स्वास लेने में का श्ठोता है खासी हो जाती है आदी लच्छड प्रकट होते हैं चलिए अब जानते हैं इसके अरवेदिक उप्चार निमोनिया होने पर दो रत्ती हींग एक मुनक्का में भर कर रोगी को कुछ दिन तक खिलाते रहें निमोनिया ठ कर पिलाएं इससे कब पतला होकर निकल जाता है और दुरुगंधो की डालू नस्ठ हो जाते हैं निमोनिया में लहसुन का रस एक चमच गर्म पानी में मिलाकर पिलाना गुड़कारी है इससे सीने का दर्द कम होता है इस रोग में पाचन अंग भरी प्रकार से कार करने के आयोग्य हो जाते हैं उबलते हुए पानी के गिलास में सहट डाल कर रोगी को गर्मा गरम पिलाते रहने से रोगी दुरुबल नहीं होता तथा सीने और पसलियों पर सहट की मालिस करें 20 तुलसी के हरे पते और 5 काली मिर्च पीस कर पानी में मिलाकर पिलाने से निमोनिया म कपुर मिलाकर रोगी की छाती पर मलने से सिग आराम मिलता है आपका बहुमूल समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं मैं हर रोज एक नए घरेलून उसके आयरुवेदा उपचार होम रेमडीज वीडियोज के साथ आता हूँ दोस्तों अगर आप हमारे वीडियोज को मिस नहीं करना चाते तो कृपया चैनल को सस्काइब कर ले आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कृपया कमेंट करके ज़रूब बताया धन्यवाद आपका दिन सुभा